बदाम छीलते समय कभी भी नेगेटिव वर्ड नहीं बोलने चाहिए बदाम छीलते समय आपको वही शब्द बोलने चाहिए जो आप चाहते हैं जिन्दगी में अगर पैसा चाहते हैं तो मा लक्ष्मी का मंत्र जाप करें अगर आप शिक्षा चाहते हैं तो मासरस्वती का मंत्र जाप करें आप उसके अनुसार शब्दों का चेयन कर सकते हैं और ओम शब्द तो सर्व व्यापि है ओम शब्द का आप जाप करेंगे बदाम छीलते वक्त तो आपकी बुद्धी स्टेक्शन होगी और बुद्धी के द्वारा आप जो भी काम करना चाहते हैं वो सफलता पूरवक कर सकेंगे तो बदाम छीलते समय कभी भी नकारत्मक शब्द नहीं बोलने चाहिए क्योंकि बदाम बुद्धी बढ़ाती है और बुद्धी बढ़ाने के लिए इसको एनरजाइस करना जरूरी होता है आप इसको छूकर कुछ शब्द बोलते हैं तो आपका भला होता है और आपकी तरक्की होती है और आपके पास पैसा ही पैसा आने लगता है जैसे आप मनी चाहते हैं एक स्विच वर्ड है डिवाइन काउंट ओर्डर डिवाइन काउंट ओर्डर बोलते ही आपको चमतकारिक रूप से लाव होगा मनी भी बोल सकते हैं मनी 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 तब भी आपको लाव होगा तो कुल मिला के ये कहना चारी हूँ बदाम छेलते समय जो आपको चाहिए उसके हिसाब से शब्दों का चैयन करें आज का वीडियो इतना ही था मैं हूँ एस्ट्रोलोजर और वास्तु कंसल्टेंट डॉक्टर उमा श्री आप मुझसे परामर्श लेने के लिए संपर करिए थैंक्यू सो मज